नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक और नई वीडियो में। मेरा नाम है pradeep, आप देख रहे हैं टेक्नोलॉजी अप। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं data recovery के बारे में। अगर आपके पास कोई पेन ड्राइव है और उसका डेटा जाने अनजाने में गलती से डिलीट हो गया है या फिर फॉर्मेट हो गया है या फिर एक्सटर्नल USB हार्ड ड्राइव आपके पास कोई है जिसका डेटा आपका डिलीट हो गया है, कोई फोटो थी, कोई वीडियो थी, कोई इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स थे, किसी भी प्रकार का कोई भी डेटा था जो आपने स्टोर करके रखा था, मोबाइल का जो SD card है उसमें स्टोर करके रखा था या फिर कंप्यूटर laptop laptop की जो हार्ड ड्राइव रहती है उसमें स्टोर करके रखा था या फिर USB हार्ड ड्राइव में, पेन ड्राइव में स्टोर करके रखा हुआ था, तो अगर वो डिलीट हो गया है, करप्ट हो गया है जाने अनजाने में या फिर फॉर्मेट हो गया है और अब आप उसको रिकवर करना चाहते हो तो कैसे आप रिकवर कर सकते हो, आज की इस वीडियो में मैं आपको step by step complete process दिखाने जा रहा हूं कि कैसे आप आसानी से मात्र तीन स्टेप फॉलो करके किसी भी तरीके का कोई भी डेटा हो उसको आसानी से रिकवर कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस दिखा देता हूं। तो देखिए, डेटा को रिकवर करने के लिए आपके पास एक सॉफ्टवेयर होना चाहिए, तो इसमें आपकी हेल्प करेगा टेनोशेयर का 4DDiG window data recovery software. ये जो सॉफ्टवेयर है फ्री में आप जिसको डाउनलोड कर सकते हो और इस सॉफ्टवेयर की मदद से आप जो है किसी भी प्रकार का जो डेटा है उसको जो है रिकवर कर सकते हो। यहाँ पर आपको जो है फ्री में डाउनलोड करने का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। उससे पहले मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा, यहाँ पर देखिए आप नीचे की तरफ आएंगे तो आपका डेटा अगर डिजिटल कैमरा में था या फिर ड्रोन्स का जो SD card रहता है उसमें था, पीसी laptop में था या फिर जो है किसी भी हार्ड ड्राइव में था, USB हार्ड ड्राइव में था या फिर जो है SD card में था, किसी में भी था, आप उसका data recover कर सकते हो। और किसी भी फॉर्मेट में था आपका डेटा, चाहे डॉक्यूमेंट्स फॉर्मेट में हो, फोटो में हो, वीडियो में हो, ईमेल्स हो या फिर आर्काइव हो या फिर जो है ऑडियो फाइल हो, किसी भी प्रकार की जो फाइल हो उसको आप आसानी से रिकवर कर सकते हो। और जो है आप तीन स्टेप फॉलो करने रहते हैं आपको। चलिए कैसे जो है डाउनलोड करना है, अगर मैक यूज करते हो तो यहाँ से आप मैक के लिए भी डाउनलोड कर सकते हो, अगर विंडो यूज करना है तो यहाँ पर विंडो के लिए भी आप यूज कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए फ्री डाउनलोड 100% सिक्योर का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो ये जो सॉफ्टवेयर है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ पर डाउनलोड हो गया, इसको ओपन करना है और आपको जो अपने कंप्यूटर laptop में जो है इसको इंस्टॉल कर लेना है। मैं आपको दिखा देता हूँ कंप्लीट प्रोसेस। यहाँ पर इंस्टॉल का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए जीरो परसेंट कंप्लीट हो रहा है, तो कुछ सेकंड के लिए आपको वेट करना है और ये जो सॉफ्टवेयर है सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाएगा। बाकी इस सॉफ्टवेयर का जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो और कमेंट भी मैंने पिन कर दिया है, वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। तो ये जो है इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो गई है, इसको यहाँ से क्रॉस कर देते हैं और यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर जो हमारा सॉफ्टवेयर जो है सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया है। आप इसको ओपन करना है, राइट क्लिक करके आप जो ओपन कर सकते हो या फिर डबल क्लिक करके इसको जो है आप लॉन्च कर सकते हो, ओपन कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको प्रोसेस दिखा देता हूं। तो मैं यहाँ पर डबल क्लिक करता हूं और ये सॉफ्टवेयर जो है सक्सेसफुली ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हो इस तरह का जो है आपको इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा।
यहाँ पर आप क्लिक करके सी ड्राइव का data recover कर सकते हो। कोई जितनी भी आपके सिस्टम में ड्राइव रहती है वो यहाँ पर दिखा देगा। जिस भी ड्राइव का डेटा आपको रिकवर करना है उस पर क्लिक कीजिए और जो आप उसको रिकवर कर सकते हो। अगर डेस्कटॉप से आपको data recover करना है तो यहाँ पर डेस्कटॉप सेलेक्ट कीजिए। अगर रिसाइकल बिन में आपका डेटा था और वो आपने जो है उसको परमानेंट डिलीट कर दिया है तो यहाँ पर रिसाइकल बिन का डेटा भी आप रिकवर कर सकते हो। और किसी कोई आपने एक सेपरेट कोई फोल्डर बना रखा था उसका डेटा आपको रिकवर करना है तो यहाँ पर सेलेक्ट फोल्डर का जो ऑप्शन इस पर क्लिक करके उस फोल्डर की लोकेशन देकर आप जो फोल्डर का भी data recover कर सकते हो। इसके साथ साथ मोबाइल का जो SD card रहता है उसका data recover करना है तो यहाँ पर ये आपको सेलेक्ट करना रहेगा। अगर आपका पीसी क्रैश हो गया तो डेटा चला गया है तो वो यहाँ से आप उसको रिकवर कर सकते हो, फोटो को रिपेयर कर सकते हो, वीडियो को रिपेयर कर सकते हो और जो है यहाँ पर इनहेंस वीडियो रिकवरी का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर हमारा जो है कि यहाँ पर फोल्डर है, इसके अंदर यहाँ पर कुछ फाइल हैं, इनको मैं जो है यहाँ पर डिलीट कर देता हूँ। ठीक है, यहाँ पर डिलीट किया, यस कर दिया और यहाँ पर रिसाइकल बिन से भी मैं जो एम्प्टी कर देता हूँ। आप कैसे रिकवर करना है तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सेलेक्ट फोल्डर का ऑप्शन मैंने सेलेक्ट किया और यहाँ पर जो है डेस्कटॉप पे ये फोल्डर था, ये मैंने सेलेक्ट कर लिया है और यहाँ पर क्लिक किया। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर कह रहा है कि फोटो आपको रिकवर करनी है, फिर वीडियो रिकवर करनी है, डॉक्यूमेंट्स रिकवर करना है, ऑडियो करना है या फिर अदर्स जो भी रिकवर करना है। तो अपने हिसाब से अगर आपको ओनली वीडियो रिकवर करनी है तो यहाँ पर आप जो वीडियो सेलेक्ट कीजिए। अगर आपको फोटो रिकवर करनी है तो फोटो आप सेलेक्ट कीजिए। अगर ऑडियो रिकवर करनी है तो अपने हिसाब से जो भी आपको रिकवर करना है वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो हमें यहाँ पर जो है सारा जो है डेटा में रिकवर करना है। ऑडियो फाइल वहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट्स भी था और जो है यहाँ पर फोटो भी थी, तो यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पर सेलेक्ट स्कैन फाइल टाइप, इस पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर देखिए स्कैनिंग चल रही है, यहाँ पर आपको इस तरह से दिखा देगा और कुछ सेकंड में जो है यहाँ पर आपका डेटा जो है रिकवर करके दे देगा। यहाँ पर देख सकते हो इस तरह से आ गया है और उसको फिर आप जो है आप आसानी से रिकवर कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए स्कैनिंग चल रही है, तो आपको थोड़ा सा आपको वेट करना रहेगा यहाँ पर स्कैनिंग जब तक कंप्लीट हो जाए, तो कुछ सेकंड के लिए वेट कर लेते हैं। तो जैसे स्कैनिंग कंप्लीट हो जाएगी तो यहाँ पर दिखा देगा स्कैन कंप्लीट, आप यहाँ पर ओके कीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपका जो भी डेटा रहता है वो यहाँ पर आप जो है रिसाइकल बिन यहाँ पर आपको दिखा देगा। ठीक है, तो जो भी डेटा आपको रिकवर करना है वो आप यहाँ पर दिखा देगा लॉस्ट फाइल, यहाँ पर अपने हिसाब से देख लीजिए कौन सा डेटा आपका था। और यहाँ पर टाइप पर आएंगे तो यहाँ पर ऑडियो, यहाँ पर फोटो, वीडियो अपने हिसाब से दिखा देगा। जैसे डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दिखा देगा डॉक्यूमेंट्स में कौन कौन से आपके फोल्डर थे वो थे, यहाँ पर दिखा देगा फाइल थी, है ना। और अगर ऑडियो थी तो यहाँ पर ऑडियो पर क्लिक करके आप देख सकते हो। इसके साथ साथ ऑल फाइल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ऑल फाइल दिखा देगा यहाँ पर। तो यहाँ पर जो भी data recover करता है वो यहाँ पर दिखा देगा। और अब उसको रिकवर करना है तो यहाँ पर देखिए जैसे कि मैं इंपॉर्टेंट फाइल मैंने क्लिक किया, उसके बाद यहाँ पर क्लिक किया, ठीक है। अब यहाँ पर फाइल नेम यहाँ पर दिखा रहा है, जेपीजी फाइल थी, यहाँ पर देखिए जेपीजी यहाँ पर दिखा देगा। अब कोई, कोई भी डेटा जो है आपका लगता है कि भाई ये मेरा डेटा था, इसको राइट क्लिक यहाँ पर प्रीव्यू भी कर सकते हो, यहाँ पर इस तरह से प्रीव्यू भी दिखा देगा, इस तरह से उसको प्रीव्यू भी कर सकते हो। और आपको लगता है कि भाई ये डेटा है मेरा, इसको सेलेक्ट कीजिए और उसके बाद यहाँ पर रिकवरी, रिकवर का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना रहेगा। और जैसे रिकवर को पर क्लिक करेंगे ऑप्शन पर, उसके बाद पूछेगा कि कहाँ पर आपको इसको रिकवर करना है। तो यहाँ पर जो अपने हिसाब से जो है ड्राइव सेलेक्ट कर लीजिए, डेस्कटॉप पे रिकवर, रिकवर करना है डी ड्राइव या फिर सी ड्राइव में, तो जैसे मैं यहाँ पर डी ड्राइव सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर सेव फाइल का जो है ना ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना रहता है और यहाँ पर कह रहा है कि रिकवर ओनली पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दिखा देगा जो भी आपका data recover होता है वो इस तरह से यहाँ पर दिखा देगा, ठीक है। तो इस तरह से आप जो अपने डेटा को रिकवर कर सकते हो टेनोसेयर का ये जो four D D window data recovery software है इसकी मदद से। तो इस सॉफ्टवेयर का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ट्राई करना तो आप कर सकते हो। बाकी यहाँ पर मैं आपको बता दूं, यहाँ पर जो है दो जी बी तक आप जो है फ्री में आप रिकवर कर सकते हो। उसके बाद आप जो है सॉफ्टवेयर को परचेज कर सकते हो, आपको डिस्काउंट भी मिलेगा काफ़ी अच्छा अगर इसको बाय करते हो तो। बट दो जी बी तक आप इसको जो है फ्री में आप जो रिकवर कर सकते हो इस सॉफ्टवेयर के माध्यम से, दो जी बी तक का डेटा, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही था। सॉफ्टवेयर का जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और कमेंट में मैंने पिन कर दिया, एक बार जरूर ट्राई कीजिए, हो सके तो ट्राई जरूर कीजिएगा, पैसे नहीं लग रहे ट्राई करने के, ठीक है। और इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज वीडियो आगे पाना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता जल्द एक और नई जानकारी के साथ, अपना ख्याल रखेगा, बाय बाय, टेक केयर।